Hello and good morning everyone. My name is Yugal Vijay Bhaisare, lecturer in Mechanical Engineering Department, NIT Polytechnic Nagpur. आज हम लेक्चर नंबर 26 में एप्लीकेशन ऑफ DOMESTIC REFRIGERATOR के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रहे आपके डिपार्टमेंट के विजन और मिशन। आप प्लीज़ अपने वीडियो को पॉज कीजिए और उन्हें एक बार पढ़ लीजिए। I hope सभी ने पढ़ लिया होगा। So summary of previous lecture, हमने पिछले बार क्या पढ़ा था? एप्लीकेशंस ऑफ रेफ्रिजरेशन पढ़ा था और आज हम पढ़ने वाले हैं डिस्क्राइब द DOMESTIC REFRIGERATOR। ये रहे आपके program outcomes achieved. So what is the DOMESTIC REFRIGERATOR? So आप लोगों ने सभी के घर पे एक फ्रिज होगा, वही आपका DOMESTIC REFRIGERATOR है। तो उसमें क्या क्या होना चाहिए, क्या एप्लीकेशन होना चाहिए, कहाँ का एप्लीकेशन होता है? वो वेंडर शॉप में होता है, होटल्स में होता है, हाउसिंग में होता है, आपके घरों में होगा, ठीक है। तो ये सारे DOMESTIC REFRIGERATOR के एप्लीकेशंस है। कौन सा उसमें रेफ्रिजरेंट यूज़ होगा? तो जनरली उसमें आर ट्वेल्व यूज़ होता था। आजकल हम कौन सा यूज़ कर रहे हैं? R one thirty four A. क्यों यूज़ कर रहे हैं? क्योंकि ये बहुत ही इको फ्रेंडली है और आसानी से अवेलेबल भी होता है। इससे क्या टॉक्सिसिटी भी इसकी बहुत ज़्यादा कम होती है, ठीक है। कैपेसिटी कौन से कौन से कैपेसिटी के आपके पास फ्रिज आ सकते हैं? एक सौ, एक सौ पैंसठ लीटर, दो सौ दस लीटर, दो सौ चालीस लीटर, दो सौ अस्सी लीटर, तीन सौ, ये सारे कैपेसिटी से क्या होते हैं, REFRIGERATOR अवेलेबल होते हैं मार्केट में, ठीक है। कौन सी साइकिल के ऊपर आपका REFRIGERATOR काम करेगा? तो आपका वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल के ऊपर आपका जो भी REFRIGERATOR है वो काम करेगा, ठीक है। तो चलिए इंपॉर्टेंट टर्म्स देख लेते हैं अपन लोग DOMESTIC REFRIGERATOR की। तो आपका जो DOMESTIC REFRIGERATOR है कुछ इस प्रकार का दिखता है। तो सबसे पहला कंपोनेंट कौन सा होता है यहाँ पर? कंप्रेसर। कंप्रेसर कौन सा यहाँ पे लगा रहेगा? ये देखिए यहाँ पर जो कंपोनेंट है, ये जो कंपोनेंट है ये क्या है आपका? कंप्रेसर, ठीक है। इसमें कौन सा कंप्रेसर लगा हुआ होता है? हर्मेटिकली सील्ड कंप्रेसर, ठीक है। कंप्रेसर के, कंप्रेसर क्या होता है? ये होता है DOMESTIC REFRIGERATOR का हार्ट। हार्ट का काम क्या रहता है? हार्ट का काम क्या रहता है? हार्ट का काम रहता है कि ब्लड को, अशुद्ध रक्त को वो शुद्ध करके अपने पूरी बॉडी में फैलाना। प्यार मोहब्बत करना काम नहीं रहता कंप्रेसर का। प्यार मोहब्बत सब धोखा है, आर पढ़ लो, यही मौका है, ठीक है। तो कंप्रेसर का काम क्या है? REFRIGERATOR को एक आपके इवोपरेटर से निकाल के कहाँ पे आगे कंडेंसर में भेजना, ठीक है। तो ये काम है कंप्रेसर का। तो आप लोगों को अगर मैं बोलूँगा कि जाइए कंप्रेसर खरीद के लाइए, तो आप कैसा कंप्रेसर खरीदोगे? सबसे पहला पैरामीटर क्या देखोगे आप लोग? उसका साइज। उसका साइज कैसा रहेगा? कॉम्पैक्ट रहना चाहिए, जितना छोटा रहेगा उतना अच्छा रहेगा, ठीक है।
ताकि आपके REFRIGERATOR में आराम से वो फिट हो सके। उसके बाद में क्या देखोगे, उसका वेट, ज़्यादा हेवी वाला कंप्रेसर लोगे तो आप उठा पाओगे क्या? नहीं उठा पाओगे, इसलिए उसका वेट भी देखना पड़ेगा कि कितना वो छोटा है, ठीक है। उसके बाद उसमें इको फ्रेंडली REFRIGERATOR हम रेफ्रिजरेंट यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। अगर मान लो इको फ्रेंडली REFRIGERATOR यूज़ नहीं करेंगे तो आपका इन्वायरमेंट ख़राब हो जाएगा। इतना हमने पढ़ा, सी एफ सी डिप्लेशन हो रहा है, ठीक है, ओजोन डिप्लेशन हो रहा है, तो ये सब हो रहा है, तो इसके वजह से क्या करेंगे, ख़राब हो जाएगा, आपके ऊपर केस लग जाएगा, इसलिए आपको उसका कॉम्पैक्टिबिलिटी भी चेक करना पड़ेगा। बात क्या करेंगे, उसका कंस्ट्रक्शन देखेंगे, सील्ड कंस्ट्रक्शन होना चाहिए, ठीक है। सील्ड कंस्ट्रक्शन नहीं होगा तो क्या होगा, लीकेज हो जाएगा। उसके बाद क्या देखेंगे, पावर देखेंगे, उसमें कितना पावर लगेगा, कम पावर लॉस होना चाहिए, ठीक है। तो ये कंप्रेसर अगर आप लोगों को सेलेक्ट करना है तो आपको ये सारे पैरामीटर्स देखने पड़ेंगे, ठीक है। अब कंप्रेसर से क्या होता है, हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर का जो फ्लूइड रहेगा, आपका जो रेफ्रिजरेंट रहेगा, वो कहाँ जाएगा, आपके कंडेंसर में। तो ये जो देखो दूसरा जो कंपोनेंट है ये क्या है, कंडेंसर है। इसमें क्या जाएगा, हाई प्रेशर का वेपर जाएगा। कंडेंसर कहाँ लगा होता है, आपके फ्रिज के पीछे में, देखना जाली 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 वाला एक रहता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, कंडेंसर। वो क्या होता है, वो एयर कूल्ड होता है। आप उसको फ्री, अब उसको पंखा लगा रहे हो क्या, पंखा नहीं लगा रहे हो, है ना, वो नेचुरली कूल्ड हो रहा है आपके, आपके नेचुरल एयर से, ठीक है। इसमें लगी होती है कुछ जालियाँ, उस जाली को क्या बोलते हैं, फिन्स बोलते हैं, रेडिएटर फिन्स, ठीक है। तो कंडेंसर की भी एक कैपेसिटी रहती है, उसकी एक रेंज रहती है, जितना उसका हाइट रहेगा आपके REFRIGERATOR का, उस हिसाब से आपको आपका कंडेंसर डिसाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो कंडेंसर से क्या होगा, आपका जो रेफ्रिजरेंट है वो क्या हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, वहाँ से क्या होंगी, हीट रिमूव हो जाएँगी, ठीक है। उसके बाद जो मेन कंपोनेंट है हमारा कौन सा रहेगा, expansion valve. Expansion valve generally आपके जो रेफ्रिजरेंट रहेगा, REFRIGERATOR रहता है, उसमें कौन सा एक्सपांशन वॉल लगा रहता है भैया, प्रैक्टिकल नंबर वन का वीडियो देखा हो, वहाँ पे आपको दिखाया है क्या लगा रहता है वहाँ पे, वहाँ पे लगा रहता है कैपिलरी ट्यूब। क्यों यूज करते हैं हम लोग कैपिलरी ट्यूब, क्योंकि वो बहुत ही बारीक बारीक डायमीटर का वो एक पिन होता है। उससे क्या होता है, उससे क्या होगा, आपका प्रेशर जो है रिड्यूस हो जाएगा। अब कैसे रिड्यूस होगा, देखो आपका जो रेफ्रिजरेंट है आपके, आ, आपके जो है एक्सपांशन वॉल में चले गया, उसका डायमीटर छोटा हो गया और उसकी लेंथ क्या है, बहुत ज़्यादा बड़ी है। बहुत ज़्यादा बड़ी होने की वजह से कैसा आपके रेफ्रिजरेंट को बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा घूम रहा है वो, तो उसका प्रेशर क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, है ना। तो वो प्रेशर का जो रेफ्रिजरेंट रहेगा वो कहाँ जाएगा अभी, वो जाएगा इवोपरेटर में। ये है आपका इवोपरेटर सेक्शन। इवोपरेटर कहाँ होता है, आपके REFRIGERATOR के अंदर में होता है। आप फ्रिज का दरवाज़ा खोलते हो, वहाँ पे आपको फ्रीजर दिखता है, फ्रीजर के अंदर में जो जाली जाली वाला जो टाइप यूनिट सेक्शन दिखता है वो क्या होता है, इवोपरेटर। जो प्लास्टिक में नहीं आपको ट्यूब दिखते हैं वो होता है इवोपरेटर, ठीक है। उसको कैसे लगाया जाता है, उसको ब्रेजिंग करके लगाया जाता है। कैसे लगाया जाता है, ब्रेजिंग करके। इवोपरेटर का काम क्या होता है, इवोपरेटर का काम होता है कि आपके REFRIGERATOR में आपने जो भी चीज़ें रखी है उसको सक कर ले, उसकी हीट को सक कर ले। अगर उसकी हीट को सक कर लिया तो भैया आपके अंदर में, आपके फ्रिज के अंदर में जो भी रखा है वो क्या हो जाएगा? ठंडा हो जाएगा, है ना? तो इवोपरेटर क्या करेगा? उसको सक कर लेगा और उसकी हीट को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है? और जो भी रेफ्रिजरेंट है उसको वापस क्या करेगा? वो कंप्रेसर में भेज देगा। इसकी पूरी डिटेल में जानकारी मैंने आपको प्रैक्टिकल नंबर वन में दे दी है। Practical number one, practical number four अच्छे से देख लीजिए, आपको पूरा आपको समझ में आ जाएगा, है ना? तो ये है आपका DOMESTIC REFRIGERATOR और उसके कंपोनेंट, ठीक है? आगे बढ़ते हैं तो एक बार मैं आप लोगों को वीसीआरएस सिस्टम दिखा देता हूँ। तो वीसीआरएस सिस्टम सभी ने देखे हैं। तो ये देखो कंप्रेसर से क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, यहाँ पे आपका हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर का रेफ्रिजरेंट जा रहा है। कहाँ पे गया ये? कंडेंसर में गया। कंडेंसर के बाद में कहाँ पे गया आपका एक्सपांशन वॉल, है ना? ये देखो एक्सपांशन वॉल में गया। एक्सपांशन वॉल से हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर का लिक्विड कहाँ पे चले गया आपके? इवोपरेटर में चले गया। और इवोपरेटर से फिर वापस में कहाँ पे आ गया? ये कंप्रेसर में आ गया। तो यही प्रोसेस होती है आपके वीसीआरएस सिस्टम में और यही प्रोसेस होती है आपके DOMESTIC REFRIGERATOR में, ठीक है? इसलिए आपको वीसीआरएस सिस्टम का आना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्या पढ़ा हम लोगों ने आज? DOMESTIC REFRIGERATOR के बारे में पढ़ा। DOMESTIC REFRIGERATOR की कैपेसिटी क्या रहती है, उसको कहाँ पे यूज़ होते करते हैं, उसमें कौन सी साइकिल यूज़ होती है, उसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स देखे कि कौन से कौन से पार्ट्स उसमें यूज़ होते हैं, है ना? तो ये सब हम लोग ने आज पढ़ लिया। सो यूनिट आउटकम्स क्या अचीव हुए, DOMESTIC REFRIGERATOR के बारे में अचीव हुए। आज हमने क्या देखा, एप्लीकेशन देखा DOMESTIC REFRIGERATOR का, और ये रहे आपके प्रोग्राम आउटकम्स अचीव्ड। क्वेश्चन किस प्रकार से पूछेगा आपको पेपर में, तो बताओ, बोलेगा भैया कि describe the working of DOMESTIC REFRIGERATOR with the neat sketch, है ना? तो ये रहे आज का lecture. Thank you for today's lecture. Next lecture में हम लोग पढ़ेंगे वाटर कूलर के बारे में। तब तक के लिए कीप लर्निंग, हैप्पी लर्निंग।